जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग pan India corporation limited company के ऊपर बात करेंगे। इसके share प्राइस में गिरावट का दौर जारी है और इसमें लोअर सर्किट भी लग चुका है। ऐसे में इस वीडियो में इसी कंपनी के ऊपर बात होगी कि क्या अब इसके share प्राइस के ऊपर उठने की कोई गुंजाइश है या नहीं, और साथ में यह भी कि अब फ्यूचर में इस कंपनी का क्या होने वाला है। आपको ये भी बताऊंगा कि जो नए लोग हैं उनके लिए इस कंपनी में क्या अपॉर्चुनिटी है, और यह भी कि जिसके पास इस कंपनी का share है वो अपने आप को ठगे हुए महसूस कर रहे हैं, उन्हें अब क्या करना चाहिए। कुल मिलाकर वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल होने वाली है, पूरा देखिएगा, हर एक चीज़ बताऊंगा बिल्कुल आसान भाषा में। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, pan india corporation limited जो कंपनी है यह काम क्या करती है, सबसे पहले समझिए कंपनी कोई प्रोडक्ट नहीं बनाती है, कोई वस्तु नहीं बनाती है, कंपनी सिंपल इन्वेस्टमेंट का काम करती है। रियल एस्टेट में भी इन्वेस्टमेंट करती है, लेकिन ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट यह stock market में करती है। अलग अलग कंपनियों का share खरीदती है, उसको अपने मनपसंद जगह पर इन्वेस्टमेंट करती है और उससे जो मुनाफा होता है उससे इस कंपनी का घर परिवार चलता है। काम समझ गए। आइए फंडामेंटल देखते हैं। मार्केट कैप एक सौ बासठ करोड़ रुपए, मार्केट कैप ठीक है, लेकिन पेनी स्टॉक है। इस कंपनी का share प्राइस है सात रुपये साठ पैसा और आज के दिन का share प्राइस है, और अभी आप देखेंगे तो डाउन ट्रेंड में, अर्थात इस कंपनी का share प्राइस नीचे जा रहा है क्योंकि अभी इसमें लोअर सर्किट लगा है तो स्वाभाविक है share प्राइस नीचे जाएगा। हाई लगा चुका है चौदह रुपये सत्तर पैसा, अर्थात इस कंपनी का share प्राइस अधिकतम यहाँ तक आया है। अब ऐसा क्या हुआ कि इस कंपनी का share प्राइस लगभग पंद्रह रुपये से टूटकर सात रुपये के आसपास आ गया है। इसके ऊपर हम लोग आगे बात करेंगे। फिलहाल ये समझिए, पिछले साल अक्टूबर नवंबर का महीना चल रहा था, अचानक से इस कंपनी के share प्राइस में हलचल होना शुरू होता है। कंपनी का share प्राइस एक रुपये से बढ़कर दो रुपया हो गया, दो रुपये से बढ़कर चार रुपये हो गया। लोगों के बीच उत्सुकता जगी, लोगों ने इसके अप ट्रेंड ग्राफ को देखकर इसमें पैसा लगाना शुरू किया, भर भर के पैसा लगाया लोगों ने, बिना इस कंपनी का फंडामेंटल जांचे, बिना आरएसआई देखे लोगों ने इसमें पैसा लगाना शुरू किया। share का प्राइस एक दो रुपये से उठकर चौदह रुपये सत्तर पैसा तक पहुंचा दिया लोगों ने। हालांकि इसमें ऑपरेटर्स भी हावी थे, तभी share का प्राइस यहाँ तक आया। बाद में जब share का प्राइस पंद्रह रुपये के आसपास आया, ऑपरेटर निकल गए, फंस गए लोग। अब वही लोग अभी इसमें रोना रो रहे हैं। अब आगे समझिए, इस कंपनी का थोड़ा सा आपको फंडामेंटल मैं बताता हूँ। कंपनी का सेल्स पिछले कई क्वार्टर से कुछ नहीं हो रहा है, एकदम जीरो सेल्स है, जीरो। क्योंकि वैसे भी कंपनी कोई प्रोडक्ट तो बनाती नहीं है, इन्वेस्टमेंट का काम करती है कंपनी। तो इन्वेस्टमेंट कब करेगी? जब कंपनी के पास पैसा होगा तब ना इन्वेस्टमेंट करेगी। पैसा है नहीं, इसका मतलब सेल्स कुछ नहीं हो रहा है। और सेल्स भले ही कुछ नहीं हो रहा है, लेकिन कंपनी के खर्चे बढ़ रहे हैं, एक्सपेंसेस कंपनी के बढ़ रहे हैं। तो जाहिर सी बात है, भले आपको आमदनी नहीं हो लेकिन आपके खर्चे नहीं रुकने वाले हैं, खर्चे तो होंगे ना। तो जब आपकी आमदनी नहीं होगी और आप खर्चे करेंगे तो स्वाभाविक है आपके ऊपर लॉस बढ़ेगा, तो कंपनी के ऊपर भी लॉस बढ़ रहा है। पिछले छः क्वार्टर से कंपनी को कुछ कुछ भी प्रॉफिट नहीं हुआ है। सिक्स क्वार्टर से आप देखेंगे तो कंपनी लॉस में ही है, अर्थात कंपनी का जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होता है, शुद्ध मुनाफा, वो निगेटिव में है। अर्निंग पर share कम होते जा रहा है। आरओई और आरओसीई देखेंगे तो निगेटिव में है। इसका मतलब होता है कि साल भर में एक share पर आपको कितना परसेंट का रिटर्न मिलेगा, तो रिटर्न की बातें छोड़िए, वो भी निगेटिव में है। रिजर्व देखेंगे तो रिजर्व कुछ नहीं है कंपनी के पास, एकदम ये भी निगेटिव में है।
अगर कुछ पॉजिटिव पॉइंट बताऊं इस कंपनी के जो अच्छी बात है, तो आप उसमें आप देखेंगे company A S M G S M list में नहीं है, इससे भी अभी तक कंपनी बाहर है। दूसरा, कंपनी डेप्ट फ्री है, यानी कि कंपनी के ऊपर कर्जे नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। तो स्वाभाविक है जब कंपनी कुछ खरीद बेची नहीं रही तो कर्जा कहाँ से, कर्जा कब होता है? जब कंपनी व्यापार करती है, कुछ खरीदती है, कुछ बेचती है, तब थोड़ा बहुत उधार पता ही रहता है। तो कंपनी तो कर नहीं रही क्योंकि सेल एकदम जीरो है, तो कर्जा नहीं होगा। और अगर अच्छी चीज़ों के बारे में बात करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग ठीक ठाक है, पैंतालीस पॉइंट पाँच एक प्रतिशत प्रमोटर्स के पास इसमें होल्डिंग है और पब्लिक के पास चौवन पॉइंट चार नौ प्रतिशत हिस्सेदारी, यानी कि जो प्रमोटर्स का होल्डिंग होना चाहिए उतना इस कंपनी में है, वो एक पॉजिटिव बात है। अब आइए काम की बात करते हैं, एकदम मुद्दे की बात आपको बताता हूँ। जो नए लोग हैं क्या अभी उनको इसमें एंट्री लेना चाहिए? इसका जवाब है नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, मुझे यह कंपनी पर्सनली मुझे लॉन्ग टर्म के नज़रिए से अच्छा नहीं लगता है क्योंकि इसका फंडामेंटल काफ़ी ख़राब है। ओके, आप समझ गए। फिर भी अगर आपके पास आ, मतलब उत्सुकता होता है कि नहीं मुझे सब पैसा लगाना है, फिर भी तो आप सौ, पाँच सौ या अपने रिस्क लेने की कैपेसिटी के हिसाब से सौ, पाँच सौ, हज़ार जितना आप लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। अब जो लोग इसमें Hold किए हैं उन्हें क्या करना चाहिए, समझिए। जो लोग इस कंपनी के शेयर्स को बाई किए हैं, और मैं मानकर चलता हूँ जो लोग नौ दस रुपये से ऊपर बाई किए होंगे उनको ही ज़्यादा नुकसान हो रहा होगा। तो अभी इस कंपनी का अप ट्रेंड टारगेट है ग्यारह बारह रुपया। कहने का मतलब ये है कि अभी यह लोअर सर्किट में चल रहा है तो शेयर प्राइस डाउन जा रहा है और डाउन ये जा सकता है छः रुपये के आसपास, इसका शॉर्ट टर्म टारगेट है डाउन ट्रेंड में। वहाँ से जब लोअर सर्किट ब्रेक होगा, कंपनी का शेयर प्राइस स्वाभाविक ऊपर जाएगा, फिर तो ऊपर कहाँ तक जा सकता है, ग्यारह बारह रुपये तक इस कंपनी का शेयर प्राइस जा सकता है। तो अब आप यहाँ पर बेच कर निकल जाइएगा, थोड़ा सा लॉस होगा लेकिन उतना भी लॉस नहीं होगा। आप ग्यारह बारह रुपये तक जब इस कंपनी का शेयर प्राइस जाएगा वहाँ बेच कर निकल जाएगा। फिलहाल अभी मत बेचिए, Hold कर लीजिए कुछ दिन और। या अगर आप इसमें ज़्यादा अमाउंट लगाती हैं और तुरंत बेच कर निकलना चाहते हैं तो फिर भी इसमें लोअर सर्किट चल रहा है, अभी आप बेच कर नहीं निकल सकते हैं, आपके लिए Hold करना ही ठीक होगा। तो उम्मीद करता हूँ मैंने जो बातें बताई आपको समझ में आई होंगी। फिर भी अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए, और आगे आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं हमें comment करके बताइए, मैं उस पर वीडियो लेकर आऊँगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।